Hello guys, profitable trading channel में आपका स्वागत है। तो आज है 11 April और हम आज जो है एनालिसिस करने वाले बैंक निफ्टी के लिए 12 April के लिए कि कल मार्केट किस तरीके से बिहेव कर सकता है, कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल है जहां पे हम जो है मार्केट में कॉल बाई करने के लिए देखेंगे, पुट बाई करने के लिए देखेंगे। तो हम एनालिसिस करने वाले हैं। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं आज मार्केट किस तरीके से बिहेव किया और हमने कल क्या क्या लेवल्स दे रखे थे। तो हम मैंने क्या लेवल्स दे रखे थे, मैंने क्या बोल रखा था, अगर मार्केट 650 के लेवल को मार्केट ब्रेक करेगा तो मैं इस पर जो है कॉल की पोजीशन बनाऊंगा। अगर मार्केट यहीं पे स्टार्ट होता है तो, और मार्केट यहीं से स्टार्ट होता है अपने जो प्रीवियस डे लेवल के आसपास से स्टार्ट होता है और 650 के लेवल को जब ब्रेक करता है तो मैंने बोला था कि मैं जो है सैंतीस हज़ार सात सौ सैंतीस हज़ार सात सौ के लेवल जो स्ट्राइक प्राइस का है उसका मैं कॉल बाई करूँगा। और मैं मैंने टारगेट क्या दे रखे थे, पहला 800 दे रखा था, फिर 900, फिर उसके बाद अड़तीस हज़ार अड़तीस हज़ार का मैंने टारगेट दे रखे थे। हालांकि मार्केट अड़तीस हज़ार तक तो नहीं गया, लेकिन जो है इसने करीब करीब 850 के आसपास तक जो है टारगेट जो है हमारा अचीव कराया था। तो आ, हमारा जो कॉल का जो हमने जो यहाँ पे ट्रेड दे रखा था उस जो है काफ़ी अच्छा काम किया। मैंने पुट के लिए भी लेवल दे रखे थे। मैंने पुट का लेवल क्या दे रखा था कि जब मार्केट 450 के लेवल को ब्रेक करेगा तब मैं यहाँ पे पुट का जो है लेवल जो है पुट का जो है मैं यहाँ पे पोजीशन बनाऊंगा। लेकिन होता क्या है, मार्केट उस लेवल के आसपास आता ही नहीं है। मार्केट जो है सैंतीस हज़ार चार सौ पचास के लेवल को ब्रेक ही नहीं करता है और मार्केट जो है उससे पहले ही अप साइड की तरफ चला जाता है। और मैंने एक और दे रखा था कि अगर मार्केट यहाँ पे आएगा तब मैं यहाँ से बाइंग के लिए देखूंगा, मार्केट लेकिन यहाँ पे ओपन ही नहीं होता है। तो हमारा कल का केवल एक ही जो है कॉल का जो हमने लेवल दे रखे थे वही वर्क किया और बाकी जो है मार्केट कोई और पोजीशन बनाना ही नहीं पड़ा क्योंकि और किसी लेवल के पास मार्केट आया ही नहीं। तो काफ़ी सही दिन रहा हमारे लिए। प्लस मार्केट जो है आज काफ़ी सीसा की तरफ घूमता रहा, पहले अप गया फिर एक ही लेवल पे रुका रहा, उसके बाद जो है मार्केट फिर से उसी लेवल के आसपास आ, आ गया जिस लेवल पर मार्केट कल स्टार्ट हुआ था। तो अब हम 12 April के लिए किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, तो जिस तरीके से कल हमने लेवल दे रखे थे आज भी वही लेवल ओपन हुए हैं। अगर आज भी मार्केट जो है 650 के लेवल को पहली ही पहली कैंडल जो फर्स्ट फाइव मिनट की कैंडल है 650 के लेवल को ब्रेक करती है, फिर से मैं इसमें जो है कॉल बाइंग की तरफ देखूंगा। मेरा टारगेट फिर से कल आज का जो डे हाई है सैंतीस हज़ार नौ सौ का, वही मेरा जो है डे हाई टारगेट होगा। मैं इसमें क्या है सैंतीस हज़ार सात सौ का जो है कॉल बाई करना पसंद करूंगा और यहाँ से हमारा जो टारगेट होगा सैंतीस हज़ार नौ सौ।
मेरा पुट का जो अभी भी वही लेवल है। आज के जो डे लो है, अगर मार्केट इसको ब्रेक करता है फर्स्ट फाइव मिनट या टेन मिनट की कैंडल में आज के डे लो को ब्रेक करता है 450 के लेवल को ब्रेक करता है, सैंतीस हज़ार चार सौ पचास के लेवल को अगर मार्केट ब्रेक करता है तो मैं यहाँ पे पुट का पोजीशन बनाऊंगा। मैं यहाँ पुट बाई करना पसंद करूँगा। सैंतीस हज़ार पाँच सौ का जो है स्ट्राइक प्राइस का जो है मैं पुट यहाँ बाई करना पसंद करूँगा। और अभी भी मेरा जो टारगेट है सैंतीस हज़ार दो सौ का, मार्केट इसके लेवल के आसपास आना है इसको मार्केट को, तो अभी भी मेरा वो जो टारगेट है वो लेवल जो है अभी भी ओपन है। फर्स्ट टारगेट हमारा होगा सैंतीस हज़ार चार सौ पचास के ऊपर अगर मार्केट ब्रेक करता है तब हमारा जो फर्स्ट टारगेट होगा तीन सौ पचास, देन सैंतीस हज़ार दो सौ। अगर मार्केट क्या करता है, गैप अप ओपन हो जाता है, मैं मार्केट क्या करता है सैंतीस हज़ार नौ सौ के आसपास जो है मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है, तो यहाँ से मैं जो है पुट के लिए देखूंगा। मैं यहाँ पे कॉल की तरफ नहीं देखूंगा, मैं यहाँ पे बाइंग की तरफ नहीं देखूंगा कॉल के लिए, यहाँ पे मैं पुट बाइंग करने के लिए देखूंगा, क्योंकि अगर यहाँ पे कोई भी बियरिश कैंडल बनती है तो यहाँ से मार्केट साफ डाउन साइड आ सकता है, सैंतीस हज़ार छः सौ पचास के लेवल के पास आ सकता है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, अड़तीस हज़ार के कॉल जो है, अड़तीस हज़ार का पुट जो है मैं बाइंग करूँगा। तो और क्या होता है, अगर मार्केट सैंतीस हज़ार चार सौ के लेवल के मतलब गैप डाउन अगर मार्केट ओपन होता है तो यहाँ से मैं जो है ध्यान देखूंगा कि अगर मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट होने के बाद यहाँ से ब्रेकआउट नीचे की तरफ ब्रेकआउट करता है तभी मैं जो है पुट की पोजीशन बनाऊंगा, नहीं तो मैं यहाँ पे कॉल की तरफ ही देखूंगा और मैं यहाँ पे कॉल बाई करना पसंद करूंगा। सैंतीस हज़ार पाँच सौ के लेवल को जो है मैं कॉल बाइंग करना पसंद करूंगा। तो अगर आप लोग को मेरे जो वीडियो अच्छे लगते हैं तो गाइज़ अगर मेरे वीडियो को पूरा तक अंत तक देखा कीजिए, प्लस मेरे वीडियो को लाइक किया कीजिए और मेरे वीडियो को जो है शेयर किया कीजिए, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आज के लिए बैंक निफ्टी और निफ्टी के लिए इतना ही था दोस्तों। Thank you guys.